हेलो फैंस स्वागत है अंकूर पर्मकल्चर फार्म में आप सबका वेल्कम टू अंकूर पर्मकल्चर फार्म और देखिए यह यूकलिप्टिस कितने बड़े हो गए है आपने अगर हमारा प्रिवेस वीडियो देखा है तो यह बहुत छोटे छोटे थे बिल्कुल छोटे औ और आप देखिए इनकी हाइच्ट कितनी बढ़े है अप देख सकते हैं कितनी परे हो चुके हैं इसमें यह बड़ा मज़ा आता है जब हम बीच मेना ऐसे वॉक करते हैं शोटें देखिए ईसे वॉक करते केंषे में बड़ा अच्छा लगता है~! यूकिलिप्टिस के बीच में वाक कर रहे हैं। 77 पीट का हमने डिस्टेंस रखा है चारो तरफ और इनको लगाया था। यह बैरें लेंड है एक्चुली बिल्कुल लाइंग एरिया। और यहां पर पानी काफी जमा हो जाता है जब रेनी सीजन आता है। इस पानी बहते बहते वहां जाता है। यहां भी भर जाता है। तो आप देख सकते हैं यूकिलिप्टिस। यह कितने बड़े हैं। इसमें वजा आता है जब आप ऐसे बीच में चलो इन लोग के इनके पेरों के बीच में। अगर आपको यूकिलिप्टिस की खेती करने हैं तो इस बेस्ट टाइम टू प्लांट यूकिलिप्टिस इस फेरवरी जो अभी आने वाला है। तो आप थोड़ा सा लैंड को थोड़ा करने के बाद आप सेवन फीट के डिस्टंस रखे। प्लांट होते हैं और उन्हें छोटे से प्लांट होते हैं उन्हें आप गजाती हैं और उन्हें पानी दा ले, पूरी लैंड को पूरा पानी से भर दे और फिर उसके बाद 15-15 दिन बाद आप पानी दा ले यूकलिप्टस में पानी की ज़्यादा जुरूत नहीं होती है वांस वो लग जाते हैं और वो एक समर को पार कर लेते हैं तो यह समझ लिजिए, शर्वाइव कर गए। ऐसे भी बहुत ज्यादा पानी जहां पे भहता है वहां भी लग जाते हैं और जहां बहुत बेरेंड हैं वाटर की रोती हैं वहां भी लग जाते हैं और इसकी खेती होती हैं हमने यह रेखिए कित्दे लगाए हैं कुछ कुछ बहुत चोटे हैं और कुछ बड़े हो गए हैं इस बार भी हमने कम से कम 25 लगा हैं और पहले जनवरी में हमने 300 तक लगाया थे तो यह दूर तक आप देख सकते हैं देखें वह देखी दूर दूर तक आपको नजर आ रहे हैं यह सारे प्लांस जो ट्रीज बन गए हैं और यही खुशी होती है जो हम अपने ही हाथ से लगाए हुए ट्रीज प्लांट को ट्रीज होते देखते हैं और यू सी कम से कम 20 फीट से भी उपर है यह और अब सिर्फाइयर्स पे इतने ग्रो हो जाएंगे इत विकम वेरी वेरी टॉल और इनके जो यू कलिप्टेस अगर आपके यहां पर बैर इन लेंड है पानी रुखता है तो आप वहां पर जरूर लगाए या तो सिफ बांडरी स्पे लगाएं तो आ यह तो सिफ बॉंडरी स्पे लगाएं तो यह वेरी लाइक अजिक अच्छा लगा तो प्लीज लाइक शेर permaculture farm thank you